उत्राखन की जंगलों में कई ऐसे पेड़ पॉंधे पाई जाते हैं जो खुबसुरत होने के साथ ही औशदी गुणों से भरपूर होते हैं जिनका उप्योग करके यहां के लोग सधीयों से निरोग रहते हुए हैं इन दिनों उत्राखन के पहाड़ी इलाकों में क्वेराल के खुबसुरत फूल खिले हुए हैं यह फूल आकर्शक होने के साथ ही अपने आप में कई औशदी गुणों को समिटे हुए हैं पेड़ों में खिले हैं रंग बिरंगे फूल जितने खूबसुरत हैं उतने ही सेहत के लिए दवाई का काम भी करते हैं इन दिनों उत्राखन के पहाड़ी गर्म इलाकों के जंगलों में क्वेराल जिसे कचनार नाम से भी जाना जाता है हर जगा खिले हुए हैं जिनकी कलिया तोड़ कर उसका रायता और अचार बनाया जाता है जो पेट के रोगों के लिए रामबार औशदी के तौर पर काम करता है इसमें एंटी बैक्टिरियल प्रॉपरिटीज एंटी डायरियल प्रॉपरिटीज के साथ ही एंटी डायरियल प्रॉपरिटीज होती है जो थायराइट को कंट्रोल करने का काम करती है इसके अलावा ब्लड यूर्या को कंट्रोल करने में भी इसका महत्यमून योगदान रहता पिठोरगण में आयरवेद के जानकार राकेश मंत ने इसकी विशेशता बताते हुए कहा कि क्वेराल का उपयोग आज भी पहाड़ी इलाकों में पेट की बिमारियों को दूर करने में किया जाता है उन्होंने कहा कि क्वेराल प्रकरती से उपहार के रूप में मिला एक पेड़ है जिसकी चाल से कई प्रकार की आयरवेदिक दवाईयां भी बनाई जाती है और इसकी कलिया और फूल को खाने से पेड़ की गंभिर बिमारिया भी दूर होती है देखे क्वेराल हमारे पहाड पर सदियों से इस्तमाल होने वाली एक प्रकरती कौशदी के रूप में इसका इस्तमाल किया जाता है क्वेराल को कच्छनार भी कहते हैं और इसका जो सैंटिफिक नाम है वो आर्किट्रे है एंटी बेक्टरियल गुर्स में पाए जाते हैं कई सारी बिमारिया जैसे थाराइड हैं ब्लड यूरिया है और एंटी डाइरिया भी ये कहा जाता है इसको पेट के कई जो रोग होते हैं उनमें लापकारी माने जाता है इसका इस्तमाल पहाड में अलग अलग तरीके से किया जाता है राइता बनाकर दही में पीस कर इसका राइता बनाये जाता है और अचार के रूप में भी इसका इस्तमाल किया जाता है तमाम तरीके से पहाड के लोग अलगलब जगह पर इसका इस्तमाल करते हैं और खासकर पहाडों में घाधी वाले इलाकों में ज्यादा पाये रहता है और सबी लोगों को इसके बारे में पता होना चाहिए और कई रोगों का उक्चार भी कुईराल के जरी ही सग्यों से कटे आए इतने आशदी गुण होने के कारण अब कुईराल के अचार की ढिवान भी बजार में बढ़ रही है प्रकरती से निशुल के मिले इस पेड़ का व्यवसाई को प्योग भी किया जा सकता है इससे कि यह पहाड में रहने वाले लोगों की आजीव का बढ़ाने में भी मददगार साबित हो सके जर्वत है तो इसके व्यापक परचार प्रसार की जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसकी विशेशता का पता चल सके पितारागर से हमान से जोसी लोकल एटीन उत्राखन के लिए